अब हम पजामे की स्टिचिंग कर लेते हैं। पजामा कटिंग की वीडियो आपने देख ही ली होगी। अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बता देती हूँ। तो पहले हम इसका आसन जोड़ लेते हैं। ये आगे की साइड का आसन है। पजामा कटिंग होता है या पैंट कटिंग होती है, उसमें आगे का हिस्सा छोटा होता है और बैक हिस्सा बड़ा होता है। ये तो आपने कटिंग में देख ही लिया होगा। यहाँ पे इसमें डबल सिलाई लगा लेते हैं। इसकी मैं सिंपल सिलाई कर रही हूँ, गुम सिलाई मैं आपको अगले वीडियो में बताऊँगी। इस तरह से बैक आसन को भी सील लेते हैं। अब देखिए इस तरह से बैक और फ्रंट हमने आसन सील के रेडी कर लिए हैं। अब हम इसकी साइड जोड़ लेते हैं। इस तरह से एक साइड को जोड़ लेंगे, एक साइड सिलाई लगा लेंगे, एक साइड की सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं। दोनों आसन जुड़ चुके हैं, ये सिलाई भी कंप्लीट हो गई है। अब देखिए हम इसमें इलास्टिक लगाएंगे, दूसरी साइड बंद बाद में करेंगे। इलास्टिक लगाने के लिए हमने पट्टी को पहले रख लिया है और इस पट्टी के ऊपर जो पजामे का घेर है ऊपर का, इसको हमें कंप्लीट करना है। पट्टी छोटी है, कमर के हिसाब से हमें 36 इंच कमर के हिसाब से 40 इंच पट्टी ली है और ये पजामे का घेर थोड़ा ज़्यादा है, तो इस तरह से चुनट लगा के इस पट्टी के ऊपर कंप्लीट करना है। इस तरह से छोटी छोटी चुनट लगा लेंगे पूरी पट्टी के ऊपर। देखिए मैं आपको ये जोड़ के दिखाती हूँ। इस तरह से हमें इसमें छोटी छोटी चुनट लगानी है, थोड़ी थोड़ी दूर का गैप देना है। पट्टी जो है कमर से छः या सात इंच बड़ी होनी चाहिए। जितनी आपकी कमर आती है उससे छः या सात इंच पट्टी बड़ी होनी चाहिए और प्लाजो इससे थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है, तो पट्टी के ऊपर हमें प्लाजो का घेर कंप्लीट कर लेना है। इसी तरीके से आप इसमें चुनट डालते जाएंगे तो पट्टी के ऊपर प्लाजो का घेर कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए इसके ऊपर एक सिलाई इस तरह से लगा लेंगे पट्टी को जमाने के लिए।
ये पट्टी हमने प्लाजो के उल्टी साइड लगाई है, देखिए इस तरह से प्लाजो की सीधी साइड है। और अब हम इसमें इलास्टिक लगाएंगे। तो 36 इंच कमर के लिए हम इलास्टिक लगाएंगे। देखिए 36 यहाँ पे आता है 36 इंच। इससे हम 8 इंच इलास्टिक कम लगाएंगे तो हमें 28 इंच का इलास्टिक लगाना है। यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे इलास्टिक को। जितनी कमर होती है उससे 8 इंच कम इलास्टिक लगाएंगे। आपको टाइट रखना है तो 9 इंच कम लगा सकते हैं। यहाँ पे इस तरह से इसके ऊपर कपड़े को मोड़ लेंगे। अब देखिए ये सिलाई हमें इस तरह से कंप्लीट करनी है। जो नीचे सिलाई लगी हुई है वो सिलाई बाहर की साइड नहीं दिखनी चाहिए क्योंकि प्लाजो की सीधी साइड है। और ये इलास्टिक है, ये भी नहीं दबना चाहिए सिलाई में। इस तरह से ये सिलाई हमें पूरे राउंड के ऊपर कंप्लीट कर लेनी है। इलास्टिक हमें आगे की साइड खींच लेना है और कपड़े को पीछे इकट्ठा कर देना है। अगर यहाँ से इलास्टिक दब गया तो कपड़ा पीछे की साइड नहीं जाएगा। एक साइड चुनट इकट्ठी हो जाएगी और एक साइड इलास्टिक रह जाएगा। इस तरह से कंप्लीट करनी है ये सिलाई हमें। इलास्टिक को यहाँ से छोड़ना नहीं है, अगर छोड़ दिया तो पीछे चला जाएगा। अब यहाँ पे इलास्टिक के ऊपर सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। अब हमें दोनों साइड से पकड़ के इस तरह से खींच लेना है। ऐसे हम इसको खींच लेंगे तो बराबर चुनट आ जाएगी पूरे राउंड में। यहाँ पे बीच में एक सिलाई लगा लेंगे, चुनट इधर उधर ना होए। यहाँ पे एक सिलाई बीच में लगाएंगे, इलास्टिक को खींच के लगाना है कपड़े के साथ। इस सिलाई से इलास्टिक में फिनिशिंग आ जाएगी। आप यहाँ पे एक, दो या तीन सिलाई भी लगा सकते हैं। अगर यहाँ पे खींच के सिलाई नहीं लगाएंगे तो इलास्टिक में बल आ जाएगा और ये अंदर ही अंदर घूम जाएगा और पहनने के बाद ये चुभेगा। इस तरह से मैंने इसके ऊपर तीन सिलाइयाँ लगा दी है। अब हम दूसरी साइड को सील लेते हैं। इस तरह से राउंड बना देंगे पजामा को।
इस तरह से इस सिलाई को भी कंप्लीट कर लेते हैं साइड वाली को। पजामा सिलना बहुत ही आसान है। इसको आप लॉन्ग कुर्ती के नीचे भी पहन सकते हो, नाइट में भी पहन सकते हो। इस तरह का पजामा आप किसी भी टाइम पहन सकते हो। अब यहाँ से पोंचा मोड़ना है। जितनी आपको प्लाजो की लंबाई रखनी है उस हिसाब से रख के और यहाँ से पोंचे का निशान लगा के इस तरह से मोड़ लेना है। यहाँ पे आप तुरपाई करते हैं तो कच्ची सिलाई लगा लीजिए, अगर आपको तुरपाई नहीं करनी है तो आप पक्की सिलाई लगा लीजिए। इस तरह से हमें दूसरे पोंचे को भी मोड़ लेना है। दोनों पोंचे मोड़ लिए हैं। अब हम पजामा के नीचे की सिलाई लगा लेंगे। जितना आपको पोंचा रखना है इस तरह से मोड़ के निशान लगाएंगे और यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे, पक्की कर लेंगे सिलाई यहाँ से। दूसरी साइड से पोंचे को लेंगे और यहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे। पहले वाली सिलाई आसन तक छोड़ देनी है। यहाँ पे सिलाई पक्की करके फिर से सिलाई स्टार्ट करके और आसन तक सिलाई ले लेनी है। आसन पे सिलाई डबल हो जाएगी इस तरह से। और ये आपका जो पजामा है सिल के रेडी हो गया है। अब आप इसे पहन सकते हैं। इस तरह का पजामा आप पार्टी वियर सूट के नीचे भी बना सकते हैं। इस तरह से जो धागे हैं उनको कटिंग कर देंगे तो प्लाजो की साथ साथ फिनिशिंग हो जाएगी। अब आप इसे पहन सकते हैं।